नमस्कार दोस्तों, मैं आर के मिश्रा engineers adda पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आप लोगों को भी बहुत अच्छी खबर है, एसएससी JE नोटिफिकेशंस के बाद दो तीन बड़े-बड़े नोटिफिकेशंस आ चुके हैं। अभी-अभी हमने पता चला है कि West Bengal public service commission में JE पोस्ट की नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसका आपको 16 तारीख से एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा। मैंने चैनल पे वीडियो कर दिया है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। एक नोटिफिकेशन मुझे बहुत अच्छा अभी अभी दिखा, हालांकि मैं आपको बता दूं कि सेल की तरफ से, सेल अथॉरिटी ऑफ इंडिया में देखिए 26/11 से आप फॉर्म आपका शुरू हो जाएगा, 17/12/2022 तक जाएगा। सबसे बड़ी बात आप लोगों के मन में सवाल होगा कि कौन-कौन से डिपार्टमेंट में क्या-क्या वैकेंसी है, तो देखिएगा मैं आपको बता दूं, यहाँ पे पर मंथ यहाँ पे ट्रेनिंग के, के दौरान जो दिया जाएगा आपको ग्रेड एस वन के लिए बारह हज़ार नौ सौ, सेकेंड ईयर के सेकेंड ईयर से हमारा पंद्रह हज़ार के आसपास। तो सबसे बड़ी बात कि यहाँ पे हम जानने की कोशिश करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा। देखिए ऑनलाइन हमारा होगा, सीबीटी बेस्ड क्वेश्चंस आएगा, हंड्रेड क्वेश्चंस होगा, मल्टीपल चॉइस टाइप का। तो ये आपको बाकी एग्जाम पैटर्न और सारी चीजें तो हम आपको सेपरेट डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे सबसे पहले कि नंबर ऑफ पोस्ट कितना। देखिए एप्लीकेशन फीस सात सौ रुपये है और यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर देखिएगा अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग है। ये देखिएगा यहाँ पे जितने भी हमारे माइंस वाले हैं, फोरमैन वाले हैं, टेक्निकल टेक्नीशियन, इलेक्ट्रिकल ऑपरेटर वाले हैं, इन सब के लिए देखिएगा आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, जिसमें आप लोगों को स्किल टेस्ट होगा, फिर ट्रेड टेस्ट होगा। अब जानने की कोशिश करते हैं सबसे बड़ी बात क्या है कि यहाँ पे देखिएगा हमारे जो काम की वैकेंसी है उसमें हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जानने की कोशिश करते हैं। देखिएगा जो मुझे लगता है कि यहाँ पे अटेंडेंट कम टेक्नीशियन बॉयलर में आपको, बेसिकली टेन प्लस टू और आईटीआई चाहिए, और ऑपरेटर कम टेक्नीशियन में हमारा मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल है। इसमें हमारा थ्री ईयर डिप्लोमा, टेंथ के बाद थ्री ईयर डिप्लोमा इन आपको मैकेनिकल, मेटलर्जी और केमिकल, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन से होना चाहिए। फिर उसके बाद अटेंडेंट कम टेक्नीशियन में हमारा भी आ, टेंथ के बाद हमारा आईटीआई आपका इन इन ट्रेड से होना चाहिए। तो हमें जो अपने पर्टिकुलर ये वाले पोस्ट से मतलब है ऑपरेटर कम टेक्नीशियन से, तो जाकर के फटाफट, और इसमें कितनी वैकेंसी है ये देख सकते हैं। यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी भी आ, आपको यहाँ पे देखेगा, ऑपरेटर कम टेक्नीशियन में हमारी वैकेंसी कितनी है ये देखिएगा, टोटल आपको नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे मेंशन है। तो अब एक मैं आपको बताऊंगा सबसे बड़ी बात कि एक वेबसाइट मैं आपको बता रहा हूं जहां पे Adda247 dot com slash engineering job आप जाओगे तो यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर के लोगों के लिए बहुत अच्छा पोस्ट आपका जेकेएसएसबी का आया हुआ है। फिर उड़ीसा के लिए हमारा उड़ीसा इस पब्लिक सर्विस कमीशन में भी आया हुआ है वैकेंसी, वो आप देख सकते हैं। और फिर भेल की तरफ से बेल रिक्रूटमेंट आपका आया है, तो ये प्रॉपर तरीके से जाकर के देख सकते हैं उड़ीसा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। तो ये रिसेंट की एक अच्छी खबर आप लोगों को देना था, मैंने आप लोगों को दे दिया। तो आपको यहाँ पे सारी जानकारी उड़ीसा से रिलेटेड भी आपको मिल जाएगी, और मैंने यहाँ पे चैनल पे वीडियो भी कर रखा है, तो आप लोग जाकर के यहाँ पे देख सकते हैं, माइट भी आप लोगों को बड़ा आसानी होगा। तो ये देखिएगा, ठीक है।
तो बस यही मुझे आप लोगों से कहना था। और बाकी तो अच्छी वैकेंसी 1008 वैकेंसी है यार, तो इससे बड़ा चांस आप लोगों को क्या हो सकता है। देखिए सब कुछ यहाँ पे अलग अलग ट्रेड में है, सिविल इंजीनियरिंग एस्पिरेंट्स के लिए है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में एक चीज़ है कि ये सिर्फ उड़ीसा के लोगों के लिए है। फिर भी अगर जो लोग उड़ीसा में एज लिमिट आपको भी पता है 21 से 38 साल है। सिलेक्शन प्रोसीजर आपका प्री होगा, मेंस होगा, सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन होगा। तो दो तीन जॉब अभी रिसेंट आई थी और बेसिकली वेस्ट बंगाल वाले में ऐसा कोई डोमिसाइल का कंपल्सेशन है, but read and write speak हमारा होना चाहिए बेटा, बंगाली आपका होना चाहिए। तो कुछ एक अच्छी न्यूज़ आ रही आ रही है, तो आप लोग अपनी प्रिपरेशंस को जारी रखो। अभी एसएससी JE 2023 है, आरआरबी, एएलपी एंड तमाम तरह के एग्जामिनेशंस को नोटिफिकेशंस अभी आपके बाकी हैं, बहुत जल्दी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। बट आप लोगों को अंतरात्मा से ये सोचना है, इन अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप लोग जा करके, जैसे किसी को उड़ीसा का ज्वाइन करना है तो उड़ीसा का ज्वाइन कर सकता है, और यहाँ पे बस व्यू ऑफर में जा करके कोड लगा लेना है वाई टू ज़ीरो वन। आपको भी पता है एक सिंगल कोड है, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट और आपको हर तरह का सपोर्ट भी प्रोवाइड कर देगा। तो आप मेरे मेंटरशिप में आ जाओगे, मेरे गाइडेंस में आ जाओगे, तो फटाफट यहाँ पे लगा करके ज्वाइन कर सकते हो। तो यहाँ पे टेक और नॉन टेक सब कुछ मिल जाएगा, बट इंग्लिश लैंग्वेज में मिलेगा। कंटेंट आपको इंग्लिश में होगा, पढ़ाने के तरीके जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ। या आपको देखो इन सारे एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशंस करनी है तो माइट भी आप लोगों को देखो प्रिपरेशंस तो हर बच्चा करता है। अब अगर आप चाहते हैं कि हम लोगों के मेंटरशिप में जिस तरह से हमने आप लोगों को एसएससी में गाइड किया, तो आप अपने रिस्पेक्टेड ब्रांच के महापैक पे डबल वैलिडिटी बहुत जल्दी ओवर हो जाएगी, तो जा करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे सिविल के महापैक पे यहाँ पे देख सकते हैं 12 प्लस 12 महीने का महापैक आपको दो सालों के लिए मिल रहा है पैंतीस सौ रुपये में। लेकिन यहाँ पे कोड जो यूज करना है ऑलवेज रिमेंबर रखिएगा, ज्वाइन करते समय जो कोड यूज करना है दोस्तों वो आपको Y two zero one code use करना है। कौन सा कोड यूज करना है? वाई टू जीरो वन। तो एक अच्छी खबर थी, तो मुझे लगा आप लोगों से दे देना चाहिए था। तो यहाँ पे अप्लाई करके, चाहे आपकी ब्रांच मैकेनिकल हो, चाहे सिविल हो, चाहे इलेक्ट्रिकल हो, महापैक अगर आप ज्वाइन करते हैं तो एप्लीकेशन से ज्वाइन करिए, जो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है। कोड जरूर यूज करिएगा वाई टू जीरो वन, इससे आप किसी भी तरह की सपोर्ट आप लोगों को डायरेक्ट मिलता रहेगा। और इनफैक्ट इसमें आपको बताऊं, इलेक्ट्रिकल का महापैक जो है आप इलेक्ट्रिकल ले सकते हैं। इलेक्ट्रिकल के महापैक की प्राइस थोड़ी सी कम है, बत्तीस सौ रुपये के इकतीस सौ रुपये के आसपास है। तो जाइए, या आप जेके एस एस बी का भी बैच है, आपको वो बैच चाहिए तो वो बैच भी दे सकते हैं। आइदर आपको कंप्लीट चाहिए तो कंप्लीट भी दे सकते हैं, इट्स योर रिक्वायरमेंट. ये देखिएगा आपको कंप्लीट बैच है, ठीक है। तो बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। और आपको कोई डाउट है तो बताइएगा, और इस आर्टिकल का लिंक मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगा, जो कि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, हर एक एग्जाम का नोटिफिकेशंस, एग्जाम पैटर्न, सिलेबस सब कुछ बताएगा ये आर्टिकल मैं आपको बताऊं। तो मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर करता रहा हूं दोस्तों। Thank you. और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते रहिएगा, यही हमारे लिए मोटिवेशंस का काम करता है।